आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कैसे आप सब लोग मेरी यही दूआ होती है हमेशा और उमीद भी यही होती है कि आप जहां कहीं भी हो बिलकुल खेर खेरियत से हो अपनी जिन्देगी को मज़े से गुजार रहे हो खुशबाश हो तो आज मैंने टेलिविजन लगाया और इसके सासत में सोशल मीडिया देख रही थी तो बड़ जो जीतने वाले अफराद थें उनमें तख्सीम किए उनको जो अवाइड दिये गे वो उनमें तख्सीम किए और साथी साथ उन्हों ने अपनी राए का इजहार भी किया और उनकी राए सुनके मेरे तो जिल को बहुत खुशी हुई और मुझे यह उमीद बंदी कि अब हम नौजवान नसल की कारकुर्दियूगों को बहुत सा रहा उन्हों ने कहा बट्सिं का Bollywood की और Hollywood की जिसके बाए समारा अपना content हमारा अपना culture हमारी APNI सोच ख्यालाइट कहीं दूर रह गए और यह हम पर गालिब आगया जिसके बाद हमारी रामा industry film industry वैसी नहीं रही जयती तो उन्होंने चाहिए थी तौर्म ने का के पाकिस्तानियत का तकाज़ा भी यह है कि हम सब मिलकर इस चीज़ को फरोग दें और मैं बिलकुल मुकमल इत्वात करती हूँ इमरान खान साब की बात का मुझे याद है कि पुराने ड्रामा जितने हमारे थे तब वी एचेस होता था उसको ले जाते थे लोग यहां से डिमांड करते थे खास तोर पर भारत में रहने वाले और वो पाकिस्तानी ड्रामा को देखना चाते थे लेकिन फिर हम लोग ने उनकी तकलीच शुरू कर दी हम लोग उनका ड्रामा देखने लगे फिर वो कल्चर की एक ही लगार हो गई जिसके बाद अब हमारा ड्रामा उसके जो आप देखे ना टॉपिक्स उठाके देखे तो जीब से टॉपिक्स होते हैं क्रियेटिविटी नहीं है कोई हम हिस्टरी की बात नी करते हम लोग कौन हैं नसल दर नसल क्या चीज़ें आगे लेक्या है हमारा कल्चर क्या है उस पर कोई बात ने बदीट है और फिर भी हमारे मीडिया से भी कहा यानि कि वो टेलेविजिण जहां पर ड्रामा चल रहा है और खास तरह पे फिल्म इंडस्ट्री जो फिल्म बना रही है कि हमें इस तरह के टॉपिक्स पर काम करना चाहिए जिससे हम अपने असल कल्चर को पूरी दुनिया में पहला सकें क्योंकि यही एक कल्चरल एक्सचेंज का जरीया है इस वक्त सोशल मीडिया है, मीडिया है, टेलिविजन है, फिल्म है जिसके जरीये से हम चीजों को पहला सकते हैं इससे पहले भी खान साब ने एक बड़ा अच्छा इक्ताम किया था रख यह था ओर शेट कैसा के बाहर से ब्लॉगर्स को वि-लॉगर्स को ट्रेवलर्स को पाकस्तान और भी मुतिए कि अझे पाकिस्तान के हुसन को एक्सफ्टान को पाकिस्टान कि एप जाटेंगां थे नखुमेंटरिस बनाए थे वीलॉग्स बनाेते हैं और एक और बड़ी खांसाब मज़दार बात की कि हमारे जो लीडर्स हैं, जो हमारे पॉलिटीशन्स हैं, वो जनाब छुटियां गुजाने के लिए चले जाते हैं पाकिस्तान से बाहिर, पाकिस्तान को एकस्प्लोरी नी करते हैं, हलांके पाकिस्तान इतना ज्यादा हसीन है मैंने आलमोस्ट पूरे पाकिस्तान में विजिट कर लिया है, पूरा पाकिस्तान खूम लिया है मैं आपको बता सकती हूँ के कश्मीर, गबादर, नारान, कागांस, कर्दू, यह सब जगे इतनी खुबसूर होता है कि आप बाकी दुनिया से इसका ममाजना करें तो किसी तोर यह कम नहीं है लेकिन वही बात एक्स्प्लोर नहीं कर सके लेकिन इस सिलसले में हमें टूरिस्म की सहूलियाद भी देनी होगी तो खास आपको इस पर भी थोड़ा सा काम करना होगा यह जो नैशनल इमिच्यूर शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल है इसका आई-एस-प्यार ने इनकाद कराया था और आज जो तकरीब मनकित की गई थी उसमें डिस्टिबुशन थी प्राइस डिस्टिबुशन थी उसमें बड़े नौजवान लोग नज़र आया और मुझे भी बड़ी खुशी हुई खास आप ने एक बड़ा जबदस्त वाकिया भी शेयर किया आप देखते हैं ना कि हमारे जो अच्छे अच्छे फंकार आई इन्टरनेशनल लेवल पर उनकी कितनी पजीराई होती है उनमें एक नाम है नुसरत फटेली खान साब का जो के अब तो दुनिया में मौझूद नहीं है लेकिन उनने जो काम किया है उसको लोग आज भी देखते हैं और यखीन जाने गोरे उनके काम के इतने मद्दा हैं कि मैंने उनको जूमते देखा हूं की कवालियों पर कवाली जो के हमारा कल्चर है तो लैंग्विश का पैरियर भी नहीं था उन्होंने जो क्रियेशन की उसकी इतनी कदर थी और खान साब ने भी बिताया कि जब शौकत खानम के लिए वो फांड से कठे कर रहे थे तो उस दोरान वो नुस्त साब को साथ लेकर बेरूने मुलक जाते थे फांड रेजिंग के लिए वहाँ पर कॉंसर्ट करते थे जो लोग बहुत पसंद करते थे उनको ये नुस्त सते अली खान साब एक नाम नहीं है ऐसे बहुत से पाकिस्तानी फिनकार हैं जोनोंने औरि परिजनल काम करते हैं कापी नहीं करते नकल नहीं करते थे तब आपको मलती है कामयाओ지 खाल साब ने आईस पी आर की तारीफ पी की और साथ ही साथ डी जी आईस पी आर की तारीफ पी की बापर इफ्तकार साब के उनोंने ये कामयाब फेस्टिवल जो है इसका इनकात कराया फिर उनोंने ये भी कहा कि अब हमारी फिल्म इंडस्ट्री और ड्रामा इंडस्ट्री इ जो मीडियम है टेलोविजन का या सिनमा का उससे आप अपने कल्चर को बड़ा प्रमोट कर सकते हैं हम देखते हैं कि हमसाय मुल्क में एकसर फिल्म जो बनाते हैं वो जिस तरह का कॉंटेंट सामने लेकर आते हैं उससे बहुत से पैगमात भी वो दुनिया तक पहुंचा दे हैं आपने कल्चर को भी पूरी दुनिया में मतारिफ कर आते हैं इसी तरह से हम होली वुझ को भी देखें तो वह भी अपने कल्चर का पास रख रखते हैं लगा कि इनकी नहीं जानती है कि हम नहीं बस मुझेलिधा है हो जो हैं घुरेलू जगणों पर सास बहु पर या तेलिविजन का मीडियम बहुत स्ट्रॉंग था और ऐसे इसे शहकार ड्रामे बनाएगे हैं जिसको अब हम अगर हम देखे ना तो हम बड़ा इंज्वाय करते हैं तो अब मुझे यह समझ नहीं आता कि हमारे जो फिल्म साज हैं यो ड्रामा डिरेक्टर्स हैं वो ऐसे ड्राम और पाकिस्तानियत को फरोग दे सकते हैं साथ इसा जैसे खांस आपने भी का कि पाकिस्तान का है कि सॉफ्ट इमिज इस तरह से आके जाएगा जी तो यह बड़ी अच्छी चीज हुई आज और मेरा जी किया कि मैं आप लोगों से भी शेयर करूं क्योंकि अमूमी तोर पर होता है कि जो माषचे में मनफी चीजों हुरी होती जिस पर हमारा दिल बड़ा दुखरा होता है हम वो maior करते हैं उस पर बात करते हैं लेकिन हमें ये भी करना चाहिए कि जो पॉजिटिव चीज होरी हो इस अच्छी चीज हो इसको भी शेयर करें ताकि आप कि आप लोगों की मीडिया इंडस्ट्री अपना थोड़ा से रुख और सोच बदले तो पाकिसान कहा से कहा जा सकता है उसका इमिज पूरी दुनिया में कैसे बहाल हो सकता है और फिर हम अपने कल्चर को फरोग कैसे दे सकते हैं तो आज मैंने अपने इस विलॉग के जरीए से आप से अपनी सोच शेयर की ये एक अच्छी सी पॉजिटिव खबर शेयर की इसी तरह मैं आप लोग के लिए विलॉग बनाती रहूंगी और जाते जाते फिर आप लोगों से वही रिक्वेस्ट के चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मद भूलिएगा इस दुआ के साथ के ल हमारे प्यारे पाकिस्तानियों का हामियो नासिर हो अल्ला हाफिस